Hello friends, income tax के केसेस की सीरीज में आज जो केस हम लोग डिस्कस करेंगे उस केस का नाम है SANJAY GANDHI MEMORIAL TRUST versus COMMISSIONER OF INCOME-TAX EXEMPTIONS AND OTHERS। ये केस 455 ITR page number 164 पर रिपोर्ट हुआ। मैटर DELHI HIGH COURT ने डिसाइड किया और इस केस का जजमेंट 26 मई 2023 को आया। फ्रेंड्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट केस है Section 127 के ऊपर। Section 127 में यह पावर दी गई है कि assessee का केस एक जगह से लेकर के दूसरी जगह ट्रांसफर किया जा सकता है। जनरली Section 127 के बारे में यह धारणा है कि जब कभी भी assessee किसी सर्च से रिलेटेड होता है, या तो किसी assessee के यहां सर्च होती है या उसके यहां या assessee के डॉक्यूमेंट किसी ऐसे assessee के यहां पाए जाते हैं जिसके यहां सर्च हुई है, तो assessee का केस सेंट्रल सर्कल के अंदर ट्रांसफर कर दिया जाता है। यह Section 127 के बारे में एक जनरल परसेप्शन है। प्रेजेंट केस के अंदर assessee के यहां ना तो सर्च हुई, ना assessee से रिलेटेड कोई इंक्रिमिनेटिंग मटेरियल Department के पास था, फिर भी assessee का केस सेंट्रल सर्कल के अंदर Section 127 के अंदर ट्रांसफर कर दिया गया। Assessee का इस केस में यह कहना था कि जब assessee रिट कोर्ट के अंदर गया और यह कहा कि फेसलेस स्कीम के अंदर मेरी Assessment फेसलेस रिजीम में की जानी चाहिए क्योंकि मेरे से रिलेटेड कोई भी इंक्रिमिनेटिंग मटेरियल Department को नहीं मिला है, तो इसलिए मेरा केस सेंट्रल सर्कल के अंदर Section 127 के तहत ट्रांसफर नहीं किया जाना चाहिए, ये assessee का कहना था। इस केस के अंदर DELHI HIGH COURT ने Section 127 को बहुत ही डीपली एनालाइज किया और उसके ऊपर एक बहुत ही वेल डिफाइंड जजमेंट दिया। DELHI HIGH COURT का यह कहना था कि Section 143 सबसेक्शन जब आया था तो ई प्रोसीडिंग्स के लिए आया था जो 2019 में आया, उससे रिलेटेड नोटिफिकेशन 2019 में आई 12 सितंबर 2019 को। बाद में ई प्रोसीडिंग्स को रिप्लेस किया Section 143 सबसेक्शन 3B ने, जिसके तहत फेसलेस प्रोसीडिंग्स लाई गई 2020 में और एक नोटिफिकेशन 13 अगस्त 2020 को आया।
इन दोनों के मुताबिक, इन दोनों का जो पर्पस था वो ये था कि असेसिंग ऑफिसर और assessee के बीच में इंटरफेस को खत्म करना था, फिजिकल इंटरफेस को खत्म करना था assessee की कन्वीनियंस के लिए। लेकिन फेसलेस रिजीम के अंदर ऐसा कहीं भी नहीं दिया हुआ कि जो assessee का जुरिस्डिक्शनल असेसिंग ऑफिसर होता है वो assessee पर अपना कंट्रोल खो देता है। कहने का मतलब यह है कि जुरिस्डिक्शनल असेसिंग ऑफिसर के पास assessee का ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन रहता है, खाली national faceless Assessment centre के अंदर assessee का केस Assessment करने के लिए ट्रांसफर किया जाता है। Assessment करने के बाद फिर दोबारा जो सारा रिकॉर्ड है वो असेसिंग ऑफिसर को ट्रांसफर कर दिया जाता है। 13 अगस्त 2020 की जो नोटिफिकेशन है जो कि फेसलेस Assessment के ऊपर है, उसकी एक क्लॉज 2 है जो कि ये कहती है कि यदि Assessment प्रोसीडिंग्स के दौरान नेशनल फेसलेस Assessment सेंटर के प्रिंसिपल COMMISSIONER को ऐसा लगता है कि कोई assessee का case national faceless Assessment centre से जुरिस्डिक्शनल असेसिंग ऑफिसर को भेजा जाना चाहिए, तो principal COMMISSIONER central board of direct taxes की परमिशन लेकर के ऐसा कर सकता है। दूसरा, Section 127 के अंदर प्रावधान यह है कि यदि प्रिंसिपल चीफ COMMISSIONER किसी भी स्टेज पर प्रिंसिपल चीफ COMMISSIONER को यह लगता है कि एक केस एक असेसिंग ऑफिसर के पास से जो कि एक COMMISSIONER के अंदर आता है और दूसरे असेसिंग ऑफिसर को ट्रांसफर किया जाना चाहिए जो कि किसी और COMMISSIONER के अंडर आता है, तो प्रिंसिपल चीफ COMMISSIONER ऐसा कर सकता है। इस केस के अंदर assessee का यह कहना था कि क्योंकि assessee का केस ट्रांसफर किया गया है सेंट्रल सर्कल के अंदर, इसीलिए Department को central board of direct taxes की परमिशन लेनी चाहिए थी, जो कि clause 2 of notification number of notification dated 13 अगस्त 2020 के अंदर दी गई है। इस पर DELHI HIGH COURT का यह कहना था कि जो नोटिफिकेशन 13 अगस्त 2020 की है वो assessee के केस में एप्लीकेबल नहीं है, क्योंकि वो तभी एप्लीकेबल है जब assessee का case national faceless Assessment centre के पास हो और फिर वो केस जुरिस्डिक्शनल असेसिंग ऑफिसर के पास ट्रांसफर किया जाए। कहने का मतलब यह है कि जो नोटिफिकेशन है वो Section 127 की पावर को हैम्पर नहीं करती।
इस केस के अंदर क्योंकि assessee का केस ट्रांसफर किया गया था Section 120 के 127 के अंदर, तो assessee के ऊपर नोटिफिकेशन 13 अगस्त 2020 वाली, जो कि national faceless Assessment centre के केसेस पर लगती है, क्योंकि उस नोटिफिकेशन में यह दिया गया है कि यदि किसी Assessment के दौरान नेशनल फेसलेस Assessment सेंटर के प्रिंसिपल Commissioner को यह लगता है कि यह केस जाओ को ट्रांसफर किया जाना चाहिए तो वो Central Board of Direct Taxes की परमिशन से कर सकता है। लेकिन जो Section 127 है उसकी एक अलग मर्यादा है। उस केस में यदि प्रिंसिपल चीफ Commissioner को ऐसा लगता है कि किसी भी स्टेज पर, चाहे Assessment चल रही हो या अभी Assessment स्टार्ट नहीं भी हुई हो, उससे पहले भी वो केस ट्रांसफर किया जा सकता है। दूसरा, इस केस में DELHI HIGH COURT का यह कहना था कि जो assessee है उसके पास ये राइट नहीं है कि वो ये कहे कि मेरा केस फेसलेस Assessment ऑफिसर ही करेगा। दूसरा, DELHI HIGH COURT का यह कहना था कि इसमें कोई भी सिविल कॉन्सिक्वेंसेस नहीं है यदि एक केस Section 127 के अंदर एक ऑफिसर से दूसरे ऑफिसर को ट्रांसफर किया जाता है। DELHI HIGH COURT का यह भी कहना था कि यह भी कहना गलत है कि खाली सीज्ड मटेरियल के बेसिस पर ही assessee का केस Section 127 के बेसिस पर ट्रांसफर किया जा सकता है। यदि प्रिंसिपल चीफ Commissioner को यह लगता है कि कोऑर्डिनेटेड एफर्ट के लिए और कोऑर्डिनेटेड इन्वेस्टिगेशन के लिए कोई केस ट्रांसफर करना है तो प्रिंसिपल चीफ Commissioner Section 127 के अंदर ऐसा कर सकता है। DELHI HIGH COURT का यह भी कहना था कि इस केस में assessee को कोई भी प्रेजुडाइज नहीं हो रहा यदि उसका केस सेंट्रल सर्कल के अंदर ट्रांसफर कर दिया जाता है, क्योंकि सेंट्रल सर्कल के अंदर भी Assessment जब करते हैं तो ई प्रोसीडिंग पोर्टल के थ्रू करते हैं और ना तो assessee को ना उसके प्रोफेशनल को Department जाने की जरूरत नहीं है, वो अपने सारे जवाब जो है वो ई प्रोसीडिंग्स के द्वारा दे सकता है। DELHI HIGH COURT का यह भी कहना था कि कोर्ट जनरली ट्रांसफर मैटर्स के अंदर Section 127 एक एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्शन है, इसके अंदर जनरली हस्तक्षेप नहीं करती। फ्रेंड्स, केस बहुत इंपॉर्टेंट है। जो निष्कर्ष है वो ये है कि assessee का केस एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर किया जा सकता है। यदि सेम सिटी में है तो कोई इशू ही नहीं है, यदि एक सिटी से भी दूसरी सिटी में जाता है तो बहुत कम चांसेस हैं कि assessee अपने इस ट्रांसफर ऑफ द केस को रोक पाए, क्योंकि जो हिंट है कोर्ट का वो ये है कि चाहे assessee का केस दिल्ली में हो या बॉम्बे में हो, क्योंकि जो Assessment है वो ई प्रोसीडिंग पोर्टल के थ्रू होती है सर्च केसेस में भी, सेंट्रल सर्कल में भी, तो इसलिए assessee के लिए ज्यादा इशू की बात नहीं है। तो इस केस में कोर्ट का यह कहना था जो assessee का केस Section 127 के अंदर ट्रांसफर किया गया है वो ठीक किया गया है और DELHI HIGH COURT ने assessee की रिट को रिजेक्ट किया। वीडियो के अंत में एक बार फिर मैं केस का नाम रिपीट कर रहा हूं। केस का नाम है SANJAY GANDHI MEMORIAL TRUST versus COMMISSIONER OF INCOME-TAX EXEMPTIONS AND OTHERS, और ये केस 455 ITR page number 164 पर रिपोर्ट हुआ। मैटर DELHI HIGH COURT ने डिसाइड किया और इस केस का जजमेंट 26 मई 2023 को आया। Thank you friends.